Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे palak paneer kofte. सबसे पहले paneer लेंगे। ये चॉप्ड ब्लांच किया हुआ पालक है, आधो आलू है, हरी मिर्च है, अदरक लहसुन का पेस्ट है एक एक बड़े चम्मच, और ये Zeera powder, काली मिर्च पाउडर और Garam masala पाउडर, और ये धनिया पत्ता है काट के मैंने रखा हुआ है, और दूध है, घी है और Cornstarch है, और ये अखरोट और काजू का पेस्ट है, और ये हम प्याज को बॉईल करके पीस के रखा हुआ है, और नमक अपने टेस्ट के हिसाब से। सबसे पहले paneer को हम लोग एक फूड प्रोसेसर में हाथ से भी आप मैश कर सकते हैं। आप हमने फूड प्रोसेसर में एक साथ मैश करना है। सबसे पहले paneer को डाल दिए, उसमें आलू भी डाल देंगे और हरी मिर्च भी उसी में हम डाल देंगे। उसके बाद एक साथ इसको ब्लेंड करने के बाद बहुत स्मूथ अच्छा सा डो बन जाएगा। बच्चों को अगर सब्ज़ी खिलाना तो इससे अच्छा तरीका नहीं है। ये डो तैयार हो गया। अब इसमें हम जो चॉप्ड करके पालक रखा हुआ था उसमें दो बड़े चम्मच हम मिला देंगे। एकदम फाइन चॉप करना है। और फिर हरी पत्ती है, धनिया पत्ती, इसको भी एकदम फाइन चॉप करना है। और फिर इसमें हम थोड़ा सीजनिंग कर लेते हैं, Zeera powder से, Garam masala पाउडर और काली मिर्च पाउडर से। और नमक डालेंगे। फिर हम अदरक का पेस्ट डालेंगे। आप क्रश करके भी अदरक डाल सकते हैं। ये Cornstarch हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच से, टेबल स्पून। फिर नमक डालेंगे थोड़ा सा। नमक इतना डालना है कि ग्रेवी में भी नमक पड़ेगा। फिर अच्छी तरह से हाथों से इसको मिला लें। देखिए ये पालक डालते ही इसका कलर चेंज हो गया है, ग्रीन कलर। और जो बचा हुआ पालक हमने रखा हुआ था, एक कटोरी पालक रखा हुआ है, और उस उसमें आधा हमने चॉप कर लिया और आधे को मिक्सर में उसको अच्छे से फाइन पेस्ट बना लेना है। स्मूथ डो हो गया। अब इसका हमने छोटा छोटा बॉल बना लेना है। थोड़ा सा हाथ में घी लगा कर को छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। इसी सारा तैयार हो गया बॉल। अब इसको हम लोग कुकिंग ऑयल में इसको फ्राई कर लेंगे।
पर तेल अच्छा से गर्म हो जाए, एक ही पहले डाल के देखिए कहीं टूट तो नहीं रहा, फिर धीरे धीरे करके बाकी को भी डालेंगे थोड़ा डिस्टेंस पे, क्योंकि बहुत डेलिकेट होता है। गोल्डन ब्राउन करना है इसको, मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। अच्छी तरह से इसको उलट पुलट कर लें। कितना खूबसूरत कलर है। एज ए स्नैक्स भी इसको बच्चे खा सकते हैं सॉस के साथ। इसी तरह सारे को भी हम लोग फ्राई कर लेंगे, बाकी सारे को। और बाकी तेल हम निकाल दिए और थोड़ा सा जो तेल उसमें हम छोड़ दिए। अब इसमें हम दो चम्मच प्योर घी डालेंगे। उसके बाद ये प्याज का पेस्ट है। वाइट ग्रेवी में अक्सर प्याज को बॉईल कर लें और तभी हम डालते हैं। उसके बाद ये अदरक लहसुन का पेस्ट मिला लेंगे इसमें हम। उसको प्याज को भूनने की ज़रूरत नहीं है, अदरक को लहसुन का जो पेस्ट पड़ा है उसको थोड़ा सा भूनना है। उसके बाद ये प्योरी जो हमने बनाया है पालक का, उसको मिक्स कर लेंगे। पालक भी Blanched किया हुआ है, इसलिए उसको भी ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। अच्छे तरह से इसको मिक्स करें। ये मसाला जो हम था, ज़ीरा पाउडर और गोल मिर्च पाउडर और Garam masala, उसको हमने मिला दिया और उसको अच्छे तरह से मिलाना है। उसको पका, नमक डाल कर पका लें। और ये थोड़ा Hung curd है मेरे पास था, वो Hung curd हम मिला रहे हैं इसमें। हमने दिखाया नहीं ingredients में, लेकिन मेरे पास था तो हमने मिला दिया। इसको रिचनेस, इसकी रिचनेस बढ़ जाएगी और बहुत स्मूथ और क्रीमी इसका टेक्सचर आएगा और फ्लेवर भी आएगा। बचा हुआ था सब मिला देंगे हम लोग। देखिए कितना खूबसूरत कलर आया है। बच्चे ज़रूर पसंद करेंगे, आप घर में ज़रूर ट्राई करेंगे। इसके बाद ये अखरोट और काजू का जो पेस्ट था उसको भी हम लोग उसमें मिला लेंगे। थोड़े से दूध ऐड करेंगे।
थिक ग्रेवी बनेगी इसकी। बहुत तीखा भी नहीं है। आपको अगर तीखा खाना है तो आप हरी मिर्च मिला सकते हैं। ये हमने थोड़ा चीनी भी डाला है मिठास के लिए। फिर Kasuri methi डालेंगे दो चम्मच। ये ग्रेवी हमारी कंप्लीट हो गई है। चीनी की जगह आप हनी भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये kofta जो हमने बना के रखा हुआ था, अब इसमें डाल देंगे। kofta डालने के बाद ज़्यादा चलाना नहीं है। उसके बाद हरी मिर्च को हम लोग बीच से काट करके चीरा लगा के उसको डालेंगे। थोड़ा सा इसमें तीखा बना हल्का सा आ जाएगा। बहुत तीखा ये नहीं है paneer के कोफ्ते, बच्चों को बहुत पसंद आएगा। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी तो आप ज़रूर इसे ट्राई करें, कमेंट करें मुझे, और मेरे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं। Thank you.